पैसर शुरानिकी तुने हिम्मत कह सके शर्म नहीं आये तुझे अरे तुम दो बच्चे हो एक ही परिवार के और इसने ऐसी हरकत की पैसरम जोर कहीं के जितनी कालिया रूदनी कम है अरे तुझे तो मार देना चाहिए जब आपका बड़ा भाई मुसीबत में बड़ा था तब आपने सिर्फ अपने बारे में सोचा और अब बेटी की शादी तूट रही है तो आपको रिष्टे याद आ रहे है उस दिन आप ही ने रिष्टे को ठोकर मार दी थी और आज इसे उसकी एहमियत नहीं है सच कहूँ तो आपको इसे डांटने का हग नहीं है सर अच्छे वक्त में अपनों का साथ छोड़कर बुरे वक्त में उसूलों का हवाला नहीं देना चाहिए यह सही नहीं है मेरे पास पल्लवी को देने के लिए इसके लावा आख कुछ नहीं है माफ कर देना नहीं भाईया मेरी वज़े से आपने दर्दर की ठोकरे खाए दस साल आपने नर्ग की जिन्दगी जी है मुझपर मुसिबत पढ़ी तो एक मिट में बिलकुल बॉखना सा गया यह सब क्यों भाईया यह सब क्यों भाईया लिजे और मुझपर एक हैसान करना भाईया दो गंटों के लिए बिना पीए सर पे साफा बांध लेना और अपनी बेटी का कन्यादान करना भाईया आपके अला मेरा हो रहे ही को है इतरा यह तेरी तेरी प्रोपर्टी है तु ही हम दोनों का वारिस है दारू सिग्रेट पीके जिंदगी क्यों बरबात करनी है यह ले चाबियां रख अब सिर्थ तु ही हमारा बिजनेस आगे बढ़ाएगा दुको मेरी ऐसी हालत देखके शायद बहुत हासी आई हो तुमें लेकिन तुमने मजाक नहीं उड़ाया हमारे आंसु पोछे तुमने हमें फिर से एक किया तुम्हें जन्म देने वाला तो कोई मान ही हो सकता है हुआ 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 है हुआ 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 मैं ये तो नहीं जानता कि मेरी शादी किस से होने वाली है पर कोई लड़की मना करने के बाद फिर से शादी करना चाहे तो ये फीलिंग कुछ अलग ही होती है उस दिन जब पलवी सगाई तोड़कर टेबल पर अंगूठी रखकर जा रही थी तो मुझे ऐसा लगा कि मेरे पापा के बिना और उनकी प्रॉपटी के बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ जीरो हूँ लेकिन अब उनके बिना उनकी प्रॉपटी के बिना भी आइम सम्धिंग और हाँ जीरो तो नहीं हूँ मुझे लो शुगर है बच्पन से और उसी के लिए टाब्लिक्स लेती हूं ट्रॉक्स नहीं लेती हूं यह सर्फ वही जानते हैं जो मेरे करीब होते हैं जिने में चाहती हूं ओके मतलब मतलब जो लोग मेरे लिए स्पेशल होते हैं जैसे कि तुम लहिक हमारी शादी और बच्चे होने के बाद हो सकते हैं तुम कहो कि तुमने इडाबिटीज वाली बात है शादी और बच्चे वो वो मुझे मुझे जाके मेक अप करना है यह ठीक है देको सारा लगेश बहार नकालो सर्फ यह लो पंदरा लाग का चेक है पर आपको तो दस ही देने हैं तुम्हें जितना दू उतना कम है बेटा सर्फ नो सर्फ मैं यह नहीं ले सकता सर्फ प्लीज आप यह फीज नहीं मेरा प्यार है प्लीज जो अजय सिंग मुझे अपनी बेटी देने वाले थे परी की स्कूल फीज दे बैठे है हम शादी कब कर रहे हैं कोई ट्राफिक में ये बाते पूछता है क्या पहली बार तुमने मुझे सिग्रिट के साथ देखा जिस लड़की ने सगाई तोड़ी उसी का मंदप सजाया लो शुगर होने के बावजूद मुझ से इतना प्यार किया हमारी लव स्टॉरी तो सब स समझ गया घर आके मेरा हाथ मांगो इतनी जल्दबाजी ठीक नहीं है करेक्ट ऐसे मामलों में फैसली सोच समझ कर करने चाहिए हाँ हाद सोचो और कल आ जाओ बहुत टाइम दे दिया सुबह लक्षमी समीरा ओके समीरा जी तुम अब तक आये क्यों नहीं ट्राफिक में फशा हूं और दो घंटे लगेंगे पापा से कहो अपने दमाद का इंतिजार करें ऑके बस पहुंच रहा हूं हलो है शौक लगा क्या सुबह लक्षमी जी इरिटेट मत करो बनी जी ठीक है इरिटेट नहीं पहले ही लो मेरे मामी पापा ऐसे ही बात करते हैं ओ तो ये है वो मेरी हालत उस चुहे जैसी थी जो शेर के कुफा में साइट सिंग करने जाते हैं मैंने अपने दोस्त से कहा कि उसकी बेटी का रिष्टा इससे तोड़ दे और मैं इसे अपनी बेटी दूँ समीरा आपकी बेटी है पत करना चाहती थी मैंने नहीं सोचा था कि ये जनरेशन इतनी ना समझ होगी इंसान पैसा कमाने के लिए ही बना है महंगी गाड़ी खरीडनी चाहिए एशो आराम की चीजें होनी चाहिए रहने के लिए ऐसा बड़ा सा एक घर होना चाहिए और बात करने के लिए इसे दिवारे करते हैं तुम क्या कह रहे थे आपको बनी क्यों नहीं पसंद है पापा मैं समझ नहीं पा रहे हैं लड़का जवानी में दारू पिए सिग्रेट ठूंके या ड्रग्स ले मुझे कोई प्रब्लम नहीं हम उसे रिहाबिलिटेशन सेंटर भेज कर उसका इलाज करवा लेंगे लेकिन इस लड़के की बीमारी का कोई इलाज नहीं है कौन सी बीमारी अच्छा बनकर भलाई करने की बीमारी ऐसे लोग अपना सब कुछ दान करके जिंदगी भर फकीरों की तरहा रहते हैं समीरा वैसे ही बहुत प्रॉब्लम्स है तुम्हारे पापा से बहस नहीं करना चाहता है तुम मुझे चाहती हो तो मेरे साथ चलो मैं तुम्हें इसी वक्त अपने साथ ले जाऊँगा शाबाश, तुम्हारे पिता के मरने के बाद भी, कोई उनके बारे में कुछ नहीं कह सकता, और तुम मेरे सामने ही मेरी बेटी को ले जाने की बात कर रहे हो, क्या यही है तुम्हारी वैलियूस, तुम सिर्फ ढों करते हो, तुम शायद नहीं जानते, तुम्हारा बाप एक बहुत बड़ा चीटर था, उस वक्त अगर हाथ में चाकू होता, तो इसका खून करके शमशान पहुचा देता है, और खुछ जेल की सलाकों के पीछे होता, मेरा बाप नहीं, मेरे पिता कही है, अगली बार उनका नाम लेने से पहले दो बार सोचिएगा, आज कल तो मैं उ करके कैसे उन्होंने मुझे टोपी पहनाई, वो मदद करना जानते थे, किसी को मसाना नहीं, मोहन कुमार में श्रा बिना प्रूफ के बात नहीं करता, ये प्रॉपटी तुम्हारे पिता ने ही मुझे बेची थी, तब इसकी कीमत 10 करोड थी, आज 30 करोड है, लेकिन इस से जुड़े पाकिसारे पेपर्स देवराज नाम के एक आदमी के पास है, जिसने वहां अपना बोर्ड लगा कर उस जमीन पर कबजा कर लिया है, जब तक मैं तुम्हारे पिता से इस बारे में बात करने पहुँचता, वो इस दुनिया से चले गए, तुम इन पेपर्स को आपने सारी प्रापटी लोगों में बांट दी और वो बेकार के शेर्स रख लिये, अब तुम ही बताओ, मुझे ऐसी जमीन बेचने वाले तुम्हारे पिता महान है, या अब तक इस बारे में जिक्र तक नहीं करने वाला मैं महान हूँ, जाओ, और जाकर शादियां अरें लोटा होगे क्या, पैसा नहीं दे सकता, पर वो प्रापटी पेपर्स ला कर दूगा सर, तुम मुझे पेपर्स ला कर दोगे, जानते हो वो पेपर्स किसके पास हैं, देवराज ठाकुर, वो मेरी तरह शरीफ आदमी नहीं जो तुम से प्यार से बात करेगा, उसका धूसर मानते हैं, अजारों हथियार बन लोग उसके साथ रहते हैं, देवराज ठाकुर इंसान के रूप में एक चलाद है, वैसे बात करने के लिए लोगों की जबान चलती है, वैसे बात मनवाने के लिए चलता है उसका खंजर, उसकी इजाज़त के बिना एक मक्षी तक उसके घ पेपर्स कैसे निकालोगे, भले ही रावन के दस सर थे, उसके सामराज यकी राक्षस रक्षा करते थे, अशोक वाटी का कहां थी किसी को नहीं पता था, लेकिन वहां पहुँचने के लिए, भगवान राम ने रास्ता ठूंड ही लिया, मैं वो पेपर्स लेकर आऊँगा, आज से ठीक चार हफते बाद, उस लैंड का मुआइना करने बैंक आफिसर्स आएंगे, तब तक पेपर्स लापाओगे, हाँ ले आऊँगा, ठीक चार हफते बाद, एक महीना, आज एक कीस तारिक, अगले महीने की बीस तारिक तक, अभी दोपहर के बारा बजे, अगले मह पर्स लेहाए तो वादा करता हूँ, तुम्हे अपना दामाद बनाऊगा, मेरे पापा की तस्वीर पर हार चड़ाना पड़ेगा, और सौरी कहना पड़ेगा, हो सकता आपको छोटा मूँ बड़ी बात लगे, लेकिन पत्नी का दिल जीतने के लिए, कब तोड़ने से